Hi अस्सलाम वालेकुम friends, welcome back to my YouTube channel that is food is good with Zeba. I hope you all are fine and doing well. आज की रेसिपी है Winter special chicken methi palak या methi Palak chicken. तो वीडियो को एंड तक देखिएगा, सर्दियां हैं ज़रूर ट्राई करिएगा और वेज और नॉन वेज जो बोथ हैं वो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। बहुत ही आसान सिंपल से इंग्रेडिएंट्स हैं और चलिए बनाते हैं। तो जिसके लिए मैंने लिया है 750 ग्राम ऑफ चिकन और ये कुछ सूखे मसाले हैं जिसमें है 2 टीस्पून धनिया पाउडर, 1 टीस्पून हल्दी पाउडर, 1 टीस्पून नमक और 1 टीस्पून लाल मिर्च का पाउडर। और ये दो छोटे साइज़ के प्याज थे जिसको मैंने ऐसे रफली कट कर लिया है। ये मैंने 2 टमाटर लिए हैं मीडियम साइज़ के और मैंने 3 से 4 आप हरी मिर्च ले लीजिएगा। कोई गरम मसाले का मैं यूज़ नहीं कर रही हूँ, तो जान सकते हैं कितना हेल्दी और टेस्टी बनकर तैयार होगा। और ये मैंने 250 ग्राम मेथी है और 250 ग्राम पालक है जिसको अच्छे से साफ़ करके कट कर लिया है। सो फ्रेंड्स, आप लोग बताइए आप लोग को क्या पसंद है विंटर्स में, तो इस विंटर्स तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कर लिए। वैसे भी विंटर्स ख़त्म होने वाली है तो methi Palak chicken बनाएं और घर वालों को कर ले खुश। तो friends let start the recipe. तो यहाँ मैंने कढ़ाई में ऑयल गरम कर लिया था। आप चाहें तो सरसों को ऑयल में, बटर में या घी में, जो आपका फेवरेट है उसमें बना सकते हैं। और ये जो प्याज थी मैंने इसमें डाल दिया है। प्याज को मैं सिर्फ लाइटिश पिंक होने तक इसको थोड़ा सौते करूँगी। इसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे चिकन। तो बहुत ही आसान प्रोसेस है, बहुत ही आराम से भी बन जाता है। जो बिगनर्स हैं तो बहुत ही ईजी रेसिपी है। चिकन कोरमा खाते हैं, बटर चिकन खाते हैं, तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा। हेल्दी है। जो लोग methi Palak नहीं खाना चाहते हैं वो इस तरह से चिकन में शामिल करके और टेस्टी लजीज बनाकर खा सकते हैं। और यहाँ मैंने ऐड कर दिया था 2 टीस्पून के तकरीबन जिंजर गार्लिक का पेस्ट। चिकन भी मैंने ऐड कर लिया है। तो इंग्रेडिएंट्स की क्वांटिटी तो सारी इस पर शो हो रही होंगी वीडियो पर। और बताइए जो मेरे साथ जुड़ते जा रहे हैं मेरे new new viewers, thank you. आप लोग इतना मुझे सपोर्ट कर रहे हैं, इतना सारा प्यार कर रहे हैं। इसी तरह मेरे चैनल के साथ बने रहिएगा और मुझे अच्छे अच्छे फीडबैक एंड कमेंट करिएगा। इसके बाद मैंने इसमें डाल दिया था टमाटर और जो सारे सूखे मसाले थे वो मैंने इसमें ऐड कर दिया है। तो अच्छे से सारे मसाले के साथ हमें चिकन को मिक्सअप कर देना है और फिर इसको थोड़ी देर लिड लगा के 5 मिनट के लिए हमें लो फ्लेम पे रहने देना है, जिससे कि चिकन जो है वाटर रिलीज़ करेगा और हमें इस टाइम कोई भी पानी इसमें ऐड नहीं करना है।
तो बहुत ही आसान सी रेसिपी है, पूरा देखिएगा। एंड जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं please do like, share and subscribe my YouTube channel, that is food is good with Zeba, and stay tuned with my channel and share your feedback with me कि रेसिपीज़ कैसी होती हैं, व्लॉगिंग कैसी होती है। तो चलिए इसको मैंने ढक दिया था। ढकने के बाद आप देख सकते हैं इसमें कितना पानी रिलीज़ हुआ। अब हमें क्या करना है, इसको मीडियम टू हाई फ्लेम पे इसको स्टिर फ्राई करके सारा जब तक वाटर ड्राई ना हो जाए हमें इसको कुक करना है, जिससे कि चिकन जो है 70% तक हमें कुक कर लेना है, क्योंकि मेथी और पालक को कुक होने में तो टाइम ही नहीं लगता है। तो मैं बार बार कवर्स कर दे रही हूँ लिड से और इसको फ्राई कर रही हूँ, जिससे कि चिकन जो है हमारा कुक हो। तो बिगनर्स को मैं यहाँ पर टिप देना चाहूँगी, जैसे कि आप लोग को मसाला जब फ्राई कर रहे हैं तो वो पता कैसे चलेगा कि ये कुकड हो चुका है। जब तक सरफेस पे ऑयल ना आ जाए और मसाले में से बहुत ही अच्छी सी खुशबू ना आ जाए, इसका मतलब है मसाला जो है फ्राई हो चुका है। अब मैं इसमें डाल दूँगी मेथी और पालक। तो फ्रेंड्स, यहाँ मैंने इसका मेन इंग्रेडिएंट डाल दिया है जो है methi Palak, और इसको कवर कर दिया था लिड से, जिससे कि ये कुकड हो जाए। और कुक होने के बाद इसकी क्वांटिटी बहुत कम सी हो जाती है, तो हमें इसको सिर्फ और सिर्फ 10 मिनट के लिए और कुक करना है, जिससे कि चिकन जो था 70% ऑलरेडी कुकड है और मेथी और पालक भी कुकड हो जाए। तो 20 मिनट की रेसिपी है और आसान सी है, और विंटर्स से पहले आप इसको बना लें methi Palak chicken, वो भी मेरे स्टाइल में। और मुझे फीडबैक अपना ज़रूर शेयर करें आपको ये रेसिपी कैसी लगी। तो कुक करते हुए लगभग मुझे 5 से 7 मिनट हो चुके हैं। अब मैंने इस स्टेज पर इसमें ज़ीरा पाउडर डाल दिया था और ब्लैक पेपर पाउडर डाल दिया था, और कोई भी गरम मसाला नहीं डाला है, जैसे कि दालचीनी हो गया या तेज़पत्ता हो गया, ये सब कुछ नहीं। तो ब्लैक पेपर तो बहुत ही फ़ायदेमंद चीज़ होती है। और ये देखिए सरफेस पे ऑयल रिलीज़ होना शुरू हो गया, यानी कि सारी चीज़ें अच्छे से कुकड हो चुकी हैं। और इस स्टेज पे मैं इसमें डाल दूँगी, ये मलाई थी मेरे पास 2 टेबल स्पून के तकरीबन, और वो मैंने इसमें ऐड कर दिया। और बस हमें तब तक कुक करना है जब तक सरफेस पे ऑयल आ जाए और सारी चीज़ें अच्छे से भुन ना जाएँ। आप चाहें तो इसकी कंसिस्टेंसी बहुत थिन भी रख सकते हैं, थिक भी रख सकते हैं, एज़ पर your choice.
एज़ पर your choice. और आपको ग्रेवी की कंसिस्टेंसी कैसी चाहिए इसमें आप वाटर ऐड कर दें, बट ज़्यादा लिक्विडी हमें इसमें ग्रेवी नहीं बनाना है, तो इसलिए मैंने 250 यानी 1 कप के तकरीबन मैंने इसमें वाटर ऐड कर दिया। और ये देखिए कितनी बेहतरीन और ख़ूबसूरत सी शक्ल और क्या स्मेल आ रही थी। तो बिना गरम मसालों का Winter special मेरे अंदाज़ में methi Palak chicken ज़रूर बनाइएगा और मुझे बताइएगा कमेंट सेक्शन में आपको ये रेसिपी मेरी कैसी लगी। अपना बहुत सारा ख्याल रखिए, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।